हलो वेलकम नमस्कार दोस्तों आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में हम लोग आज जिसकस करने वाले हैं UPPCS का प्रिविएस येर का कोश्चन पेपर वो भी बहुत ही डीटेल में वो बेसिकली है सब्जेक्ट वाइस भी है और ये है topic wise भी है मतलब इसको subject wise तो इसको categorize किया ही हम लोग ने और इसके बाद में इसको और ज़्यादा तोड के फिर subject के बाद topic कर दिया है मतलब कि जो subject है subject के अंदर जैसी UP का है UP में भी current affairs और GK है जैसे ऐसे करके तो ये last three years का ये analysis है detailed analysis अब तीन साल का इसलिए किया है क्योंकि 2018 के बाद में UP PCS के जो भी paper हुए है सभी paper में बहुत ही drastic shift मिला है last जो paper था 2018 का उसमें maximum number of repeated questions थे और वो पुराने trend पे ही अधारित था 18 के बाद में 2019 आया repeated questions के संख्या कम हुई है 20 आया है और कम हुई है 21 वाले में तो एकदम मतलब बिलकुल कोश्चन पूरी कोश्चिस कर रहा है कि ज्यादा ज्यादा नए question डाले जाए और पुराने pattern को पूरी तरह से हटा दिया जाए तो इसलिए मैंने last three साल का paper analysis किया तो इस वीडियो को last तक आप देखिए हम लोग detail में बात करेंगे और इसमें इसको कैसे हम लोग को काम करना इस strategy पे वो भी मैं बता दूँगा उसी को strategy पकल करेंगे आप आराम से 100 पार आपका आराम से हो जाना चाहिए आप बस थोड़ा मेहनत कर लीगे जो भी नए viewers से इस चैनल को subscribe और like जरूर कर लें क्योंकि इसी तरह कि important information आप लोग को exam तक मिलती रहेगी और exam के बाद तक भी मिलती रहेगी तो ठीक है अब इसको हम लोग discuss कर लेते हैं थोड़ा सार पहला जो है यह previous year detailed analysis है यह तीन साल का है 3 years 2019, 2020, 2021 का अब इसमें पहला topic अगर हम लोग बात करें Indian geography of world geography का तो इसमें 2019 में पूछे गए थे 24 questions, 20 में 16 पूछे गए और 21 वाला जो था इसमें total 14 questions पूछे गए तो इसमें जो 6 Indian का था 8 world geography का था तो इसमें last के 2019 अगर देखें तो इसका portion कम हो रहा है पर कम हो रहा है तो इसका मेला यह बिलकुल नहीं है कि 2022 में इसका portion हम लोग को ignore करना है यह importance कम देना है तो इसके 14 questions 21 में आये थे इंडियन politics अगर देखें तो 2019 में 20 question दे 20 में 20 question आये यह में इसका segment बढ़ा दिया गया है 26 question आये तो इसको आपको और focus करना है अगर history का देखें तो history को तीन चीजों में categorize कर दिया गया इंडियन history है जो ancient, medieval और world तो यह हर साल तीनों ही portion से question रहते हैं तीनों ही question के उपर नीचे घटते बढ़ते रहते हैं तो अभी एक नया trend 2021 में जो शुरू है पहले क्यादा था 19 में अगर देखें तो 21 में ancient में 6 सवाल थे तो टोटल 22 सवाल थे 20 में भी यहीं 22 सवाल थे पस इसमें medieval का segment थोड़ा बढ़ गया था एंशेंट और modern का 6 सवाल थे अब जो 19 वाल यह 21 वाल हुआ है जो 21 वाले में टोटल 19 सवाल थे 19 सवाल कम नहीं होते हैं पर यहां ancient और medieval में 4-4 सवाल थे हैं modern का segment बढ़ा दिया गया है तो जो आपको modern इसको और अच्छे से पढ़ना वैसे भी अच्छे से ही पढ़ना होता है लेकिन अब जो 21 वाला ट्रेंड है चाहिए आप आरो का पेपर आप देख लिए या पीसेस वाला जो 21 वाला है इसमें modern का segment बढ़ा दिया गया है तो टोटल 19 यह भी बड़ा segment है अब इसमें अब इंडियन economy की बात कर लें तो इंडियन economy traditional तो रहता है इसमें maximum portion जो रहता है वो current से रहता है तो आप 19 में 14 सवाल आये थे 20 में 10 से हैं और 21 में एकदम कम हो गई है और यह 8 सवाल थे अब इसका यह कह सकते हैं कि करेंट अफियर्स का portion बढ़ा था तो बहुत से question economy current में add हो गया है बट इसमें question इसका कम हुआ है science and tech का 25 थे 19 में 20 में 11 हो गया अब यह science and tech का portion यह drastically बढ़ा है 20 की comparison में 2021 में तो इसको आपको थोड़ा focus ज्यादा करना है environment का देख लीजे 14th question जो थे यह आपके 19 में थे 13 question आपके 20 में है यह 4 question यह आपका portion एकदम कम हो गया उदर geography का भी कम हुआ है और यह environment का भी कम हुआ है census का देख लीजे सिर्फ दो सवाल देखके इसमें 20 में तो एक भी पूछा ही नहीं गया है 19 में 4 सवाल थे तो अब बिलकुल current affairs का देख लेते हैं यह मैं आकरी तक बताना चाहरा था इसलिए मैं बोला था आकरी तक आप वीडियो को देखिए census अब बहुत ही ज़्यादा important role play करेगा census अब वो सॉरी current affairs अब current affairs का मलब यह नहीं है कि आपने द्रिस्टी उठाई द्रिस्टी उठाके पढ़ लिया सतही जो 2020 तक होता था अब वो बिलकुल नहीं करना है अब तो अगर किसी भी आदमी या किसी भी वेक्ती संस्था किसी के बारे में अगर आप पढ़ र है 2021 से तो अब 2019 में 25 सवाल थे 20 में 28 साम यह देखिए यह सीधे सीधे 33 सवाल हो गया है और अगर यूपी का भी current affairs जोड लेंगे उसमें तो कम से कम जो है 78 सवाल तो यूपी के ही एड हो जाएंगा वो भी current affairs का ही था यूपी का current affairs अब 2021 में बहुत ज्यादा पूचा गया है सवाल थे 2021 में 2020 में 22 सवाल थे 19 में तो एक ही सवाल था तो अब इसमें strategy आपको follow क्या कर नहीं यह तो एक categorization हो गया आप कोई इसमें topic कितने हैं लगबग 10 topic हैं तो इसमें अगर 10 topic हैं तो इसमें से कोई भी 3 या 4 topic आप एकदम command कर लिजे चाहे आप इंडियन quality पकड़ लिजे history पकड़ लिजे science पकड़ लिजे और current पकड़ लिजे ठीक है अगर यह कर लेंगे तो आपका कम से कम जो है कि आपका मतलब cutoff power हो जाएगी या आप अगर geography करना तो आपको सभी है पर मैं बोल रहा हूं कि एक ऐसा command का मतलब कि आपका cutoff power हो जाए जो बड़े-बड़े segment है आप geography अगर कर सकते तो आप geography पकड़ लिजे तो geography अगर कर लेंगे तो आप economy को आप current affairs के भरोसे छोड़ सकते हैं इन्वामेंट तो आप geography करते हैं हो जाती है census यह सब जरूत नहीं है यह current में हो जाएगा बाकी अगर आप करना ही चाहें तो history जोग्रफी में सेख कर लिजे या दोनों कर सकते तो बहुत बढ़िया है मलब करना सब है मलब ऐसा है कि पक्का कर लीजे पॉलिटी आपको करना ही है साइंस इंटेक करना है current करना है current का portion अब 40 question से कम नहीं है यूपी का भी मिला के तो बस यही था एक छोटा सा वीडियो है इसको आप ध्यान से आप लोग देखी चुके है अब इससे ज़्यादा आपको कुछ करने के जरूरत नहीं है अब चुकि स्टेडी शुरू हो रही है अब नोटिफिकेशन आने वाला है इसलिए मुझे लग झालओंग मुझे लग्ट और नहीं होगि को बची कुछ करने के जरूरू हो रही है अब चुके लगको करने के जरूरू